हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? देखिए, जो Security का हम लोग टॉपिक्स कर रहे थे उसमें से आज हम लोग टॉपिक जो करने वाले हैं वो है Border Security and Management। इसमें तीन सब टॉपिक है। एक तो border management, policing power to central central armed police force और strategic importance of Andaman and Nicobar island. तो चलिए देखते हैं इसका डिटेल। तो आपको पता है कि जो हमारा बॉर्डर है वो बहुत ज़्यादा अलग-अलग स्टेट्स से, अलग-अलग नेशन से जुड़ा हुआ है, जैसे कि चाइना, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, म्यांमार, बांग्लादेश। ये सारे जो बॉर्डर एरियाज़ हैं, ठीक है, तो सबके अलग-अलग प्रॉब्लम्स हैं, चैलेंजेस हैं और उसके अनुसार ही हमारी गवर्नमेंट उस बॉर्डर पे इनिशिएटिव ले रही है। जैसे कि अगर हम इंडिया चाइना बॉर्डर का बात करें तो देखिए, पहला तो यहाँ पे है कि हमारा हमेशा कांस्टेंट बॉर्डर डिस्प्यूट देखा गया with China at Aksai Chin, Arunachal Pradesh का जो एरिया है, साथ में डोकलाम, ये सारे एरियाज़ में बॉर्डर डिस्प्यूट हमारा चाइना के हेजमोनी या जो उसका जो ग्रोइंग डोमिनेंस है उसके कारण देखा जा रहा है। और दूसरा जो प्रॉब्लम है यहाँ पे वो है स्मगलिंग का। बहुत सारे चाइनीज़ इलेक्ट्रॉनिक, मतलब चीप चाइनीज़ इलेक्ट्रॉनिक जो इंडियन मार्केट है उसमें घुसने की कोशिश करते हैं। तीसरा जो प्रॉब्लम है वो है इनएडिक्वेट इंफ्रास्ट्रक्चर, क्योंकि जो टेरन है, आप देखोगे हिमालय है, अलग-अलग नदियां हैं, तो ये जो टेरन है वो बहुत डिफ़िकल्ट है और उसको मैनेज करना इतना आसान नहीं होता। और जो एक और प्रॉब्लम है वो है मल्टीपल फोर्सेस का। देखिए, जो चाइनीज़ बॉर्डर है उस पर जो फोर्सेस इन्वॉल्व हैं वो हैं Indo Tibetan border police, Assam rifles और स्पेशल फ्रंटियर फोर्स। तो ये जो अलग-अलग फोर्सेस है उसमें कई बार क्या होता है कि कोऑर्डिनेशन का इशू आ जाता है। और जो लास्ट इशू है आपका वाटर शेयरिंग, जो कि हम ब्रह्मपुत्रा के केस में देख सकते हैं। ये सारे चैलेंजेस हैं आप जब इंडिया चाइना बॉर्डर का बात करते हो। लेकिन आ, उसका जो सॉल्यूशन है, जो इनिशिएटिव्स गवर्नमेंट अभी तक ले रही है वो है कि इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करना, कि ताकि अगर कोई फुल स्केल वॉर भी चाइना करे इंडिया से तो वो इंडिया उसके लिए तैयार रहे। आ, साथ में वो जो ढोला सदिया ब्रिज जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर हैं वो क्रिएट कर रही है, आईटी का जो टेक्नोलॉजी है उसका यूज़ कर रही है, ड्रोन्स का यूज़ कर रही है। साथ में जो नॉर्थ ईस्ट रीजन है, देखिए जो नॉर्थ ईस्ट रीजन है वो बहुत स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट और ये बहुत एक नैरो कॉरिडोर से जुड़ा हुआ है, जो पूरा नॉर्थ ईस्ट रीजन है विथ इंडिया, जिसे हम चिकन कॉरिडोर भी कहते हैं, चिकन नेक कहते हैं। तो तीसरा जो इनिशिएटिव है वो है इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स। फिर उसके बाद administrative and financing power to border road organisation, क्योंकि जितना हमारा बॉर्डर का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा उतना ही आसानी से हम फोर्सेस को डिप्लॉय कर पाएंगे, टेक्नोलॉजी को डिप्लॉय कर पाएंगे और क्विक रिस्पॉन्स होगा।
ठीक है, फिर जो नेक्स्ट बॉर्डर है वो है इंडिया पाकिस्तान का। तो आपको पता ही है कि कितने सारे बॉर्डर डिस्प्यूट्स हमारे या कश्मीर के ऊपर, कभी सियाचिन के ऊपर, कभी सर क्रीक के ऊपर चलता रहता है। दूसरा प्रॉब्लम है रिवर वाटर शेयरिंग का, मतलब जैसे कि इंडस के रिलेटेड जब इंडस ट्रीटी हम लोगों ने किया उसके बाद कई बार पाकिस्तान बिना वजह हमारे ऊपर कोई ना कोई इल्ज़ाम लगाते रहता है, जैसे कि रेटल पावर प्रोजेक्ट हो गया चेनाब पे, तो अलग-अलग जो भी हम लोग प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं उसको इंडस ट्रीटी के पाकिस्तान उसको सोचता है कि वो इंडस ट्रीटी के अगेंस्ट है, तो रिवर वाटर शेयरिंग इशू भी है। तीसरा है कि जो टेरेन है वो बहुत डिफ़िकल्ट है, आपको पता ही होगा कि सियाचिन से लेके जो डेजर्ट्स हैं वहाँ तक हमें गार्ड करना पड़ता है पाकिस्तान से अपना बॉर्डर, तो desert, marshes, snow capped mountains और प्लेन। चौथा है कि टाइम और cost overrun in infrastructure project. और लास्टली जो बाकी इश्यूज़ हैं जैसे कि ड्रग स्मगलिंग हो गया, फेक करेंसी, आर्म्स ट्रैफिकिंग, ये भी देखने को मिलता है ऑन इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर। अगर इसका सॉल्यूशन देखें या जो स्टेप्स गवर्नमेंट ले रही है वो है जैसे कॉम्प्रिहेंसिव मैनेजमेंट सिस्टम, जो कि एक इंटीग्रेटेड Security सिस्टम होगा जिससे बेटर मैनेज हो सकेगा बॉर्डर एरिया। साथ में एनएसजी कमांडोज जो है इन जम्मू कश्मीर डिप्लॉय किए जा रहे हैं। तो इस तरह से हमने देख लिया इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर। अब आते हैं इंडिया नेपाल। इंडिया नेपाल बॉर्डर जो देखिए हमारा, जब हम नेपाल के बारे में बात करते हैं तो हम कहते हैं कि ये रोटी बेटी का रिश्ता रहता है हमारा नेपाल के साथ, और हमारा पोरस बॉर्डर है। बिहार से तो कई सारे जो हमारी बेटियां हैं वो शादी होके नेपाल जाती हैं, या और नेपाल के भी लोग आके इंडिया में जॉब करते हैं। तो इस तरह का रिश्ता है हमारा नेपाल के साथ। लेकिन जो इश्यूज़ आ रहे हैं वो है एक्सट्रीमिज़म, एंटी इंडिया एक्टिविटीज़। देखिए पॉलिटिसाइजेशन जब होता है इश्यूज़ का तो कई बार जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं नेपाल की वो दिखाती है कि इंडिया जो है वो यूज़ कर रहा है नेपाल को। तो इस तरह से जो एंटी इंडिया एक्टिविटीज़ होता है। उसके बाद चाइना जो है वो नेपाल के थ्रू इंडिया पे आ, असर डालने का कोशिश करता है। उसी तरह मॉइस्ट इंसर्जेंसी का प्रॉब्लम है, आपको पता है नेपाल में माओइज्म बहुत एक्टिव रह चुका है, तो उसका भी इम्पैक्ट पड़ता है इंडियन माओइज्म पे। फिर कई बार क्या होता है कि ये जो रूट है इंडिया नेपाल बॉर्डर का वो इजी एस्केप मिल जाता है उससे, और बाकी जो इलीगल एक्टिविटीज़ हैं जैसे स्मगलिंग, फेक इंडियन करेंसी, ये सब आपका नेपाल का जो बॉर्डर है उसमें दिखता है। फिर बाकी लैंड ग्रैबिंग का इशू है। तो इस तरह से इंडिया नेपाल पे भी कुछ कुछ प्रॉब्लम्स हम समझ सकते हैं। अब जो इस पे स्टेप्स गवर्नमेंट ले रही है, जैसे कि एक नया इंटेलिजेंस सेक्शन है इन सशस्त्र सीमा बल, उसी तरह बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमिटीज़ का एस्टेब्लिशमेंट, फिर construction of roads along border, और साथ में हम लोग एड भी दे रहे हैं नेपाल को ज़्यादा अच्छे you know come interest पे। तो हम हर तरह से ट्राई कर रहे हैं कि नेपाल को हम हेल्प करें। उसी तरह फिर इंडिया भूटान का जब बात आता है तो इसमें प्रॉब्लम्स हैं आपके इंसर्जेंसी का, फिर गुड स्मगलिंग का, पीपल और व्हीकल मूवमेंट का, क्योंकि भूटान बहुत छोटा सा आपको पता है कि स्टेट है, ठीक है, और वो बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है। तो हाँ, ये सारे प्रॉब्लम्स है। अगर हम देखें कि क्या स्टेप्स लिए गए हैं तो वो है India Bhutan group on border management and security. हम लोग कोऑपरेट कर रहे हैं भूटान आर्मी के साथ, साथ में न्यू बॉर्डर पोस्ट भी स्टेब्लिश किया गया इन सिक्किम, और साथ में general approval for diversion of forest land for major infrastructure projects. India Myanmar का बात करें तो आपको पता ही होगा कि हमारा जो इंडिया म्यांमार के साथ बॉर्डर है उसमें हम लोग फ्री मूवमेंट रेजिम फॉलो करते हैं। यानी कि जब इंडिया बना उस समय देखा गया कि कुछ ऐसे ट्राइब्स हैं जिसकी जिसका कुछ कुछ पोर्शन तो इस तरफ है, मतलब कुछ लोग उस ट्राइब के इस तरफ इंडिया के इस तरफ है और बाकी लोग म्यांमार के तरफ है। तो ताकि इनका जो कोहेसन है, इनके इस ये जो ट्राइब्स हैं इनके बीच में जो कम्युनिकेशन है वो ना टूटे, उसके लिए फ्री मूवमेंट रजीम हमने अपनाया ताकि लोग इजीली मूव कर सके बॉर्डर क्रॉस करके ऑन ईदर साइड। ये है। दूसरा है कि ड्रग ड्रग ट्रैफिकिंग, आपको पता होगा कि यहाँ पे गोल्डन ट्रायंगल है जिसके थ्रू नॉर्थ ईस्ट होते हुए बॉर्डर आपका ड्रग क्रॉस करता है। ये पूरा ड्रग का एरिया है जिसके हम जिसे हम गोल्डन ट्रायंगल कहते हैं। वो एक इशू हो जाता है क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में देखा गया है कि ड्रग यूज जो है वो बढ़ रहा है और ये कहीं ना कहीं गोल्डन ट्रायंगल के क्लोज होने का नतीजा है। तीसरा है कि कोई फिजिकल बैरियर नहीं है। देखिए ये पूरा फॉरेस्ट एरिया है, डिफ़िकल्ट टेरेन है और कोई वैसा कोई फिक्स्ड फिजिकल बैरियर नहीं है। तो कई बार इसको मिलिटेंसी भी यूज़ कर लेते हैं अपने फ़ायदे में, क्योंकि कई बार पुलिस फोर्स जो भी आर्मी है वो फोर्सेस जाते हैं इन टेररिस्ट ग्रुप्स के अगेंस्ट उनको पकड़ने के लिए, तो ये बॉर्डर क्रॉस करके म्यांमार के साइड चले जाते हैं। फिर नेक्स्ट है पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी, पूरा जो इंफ्रास्ट्रक्चर की फैसिलिटी है वो अपडेटेड नहीं है। इसका जो स्टेप्स लिए गए हैं जैसे कि thirteen new integrated check post बनाए गए हैं, साथ में हम जो सार्क के अंदर भी के थ्रू भी इंगेज कर रहे हैं विथ म्यांमार और थाईलैंड, आसियान, और साथ में जो एक्ट ईस्ट पॉलिसी है उसका भी पार्ट है हमारा म्यांमार। फिर इंडिया बांग्लादेश अगर देखें तो उसमें आपका फिर से आता है वाटर डिस्प्यूट्स, क्योंकि कई सारे जो हमारे रिवर्स है वो ट्रांसनेशनल हैं, तो इंडिया जो है वो अपर राइपेरियन बन जाता है और बांग्लादेश जो है वो लोअर राइपेरियन बन जाता है। तो वो वाटर डिस्प्यूट जो है वो आपका तीस्ता रिवर के में दिखता है, बराक रिवर में दिखता है। फिर इलीगल माइग्रेशन का इशू है क्योंकि जो नॉर्थ ईस्ट स्टेट है, जैसे कि असम हो गया, त्रिपुरा हो गया, वो इलीगल माइग्रेशन से इम्पैक्टेड है। आपको पता है कि त्रिपुरा में जो ट्राइबल्स हैं वो खुद माइनॉरिटी हो गई हैं और जो बांग्लादेश, जो बांग्ला स्पीकिंग पॉपुलेशन है वो मेजॉरिटी हो गई है। तो इतना ज़्यादा इम्पैक्ट है आपका माइग्रेशन का। तीसरा है कि बॉर्डर फेंसिंग जो है वो एडिक्वेट नहीं है, गुड्स स्मगल किया जाता है जैसे कि जामदानी साड़ी। तो जो स्टेप्स कुछ रिसेंटली लिए गए हैं वो है India border land border agreement 2015, ताकि जो इनक्लेव इंडिया की तरफ रह गए थे बांग्लादेश के, वो बांग्लादेश को ट्रांसफ़र किया जाए और जो बांग्लादेश की तरफ इंडिया के इनक्लेव थे वो एक दूसरे से बेसिकली हम लोगों ने एक्सचेंज कर लिया India Bangladesh land border agreement के अंदर। फिर बॉर्डर प्रोटेक्शन ग्रिड है, crime free stretch, border surveillance device जैसे कि ड्रोन्स हो गए, फिर अवेयरनेस अमोंग द लोकल्स, ये सारे स्टेप्स लिए गए जब आप इंडिया बांग्लादेश के बॉर्डर के बारे में बात करते हो। तो अभी जो नेक्स्ट न्यूज़ है वो है आपका कि जो सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स है उसको पुलिसिंग पावर दी गई है। देखिए ये क्यों किया गया है, इससे एक तो फ़ायदा होगा कि यूनिफॉर्मिटी आएगी और हमारा जो बॉर्डर एरिया है उसकी Security और बढ़ेगी। जो ट्रांस बॉर्डर क्रिमिनल्स हैं उनको हैंडल करने में ज़्यादा इजी रहेगा क्योंकि सेंट्रल जो आपका सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स है वो हर एरिया में एक्टिव है, ठीक है। दूसरा है कि इन्हांस डेप्थ होगा इन ऑपरेशनल एरिया जो कि ऐड करेगा इफेक्टिवनेस ऑफ बीएसएफ, मतलब बीएसएफ के जो भी एक्टिविटीज़ है उसमें और ऐड ऑन करेगा। साथ में नए नए जो एक्टिविटीज़ देखे जा रहे जा रहे हैं बॉर्डर पे, जैसे कि ड्रोन्स का यूज़ करना, वेपन या ड्रग्स को मूव करने के लिए, जैसे कि जम्मू कश्मीर और पंजाब में देखा जा रहा है, ऐसे मूव को भी हम और ज़्यादा अच्छे से डील कर पाएंगे। देखिए अभी रिसेंटली ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि जो जुरिस्डिक्शन है बीएसएफ का, मतलब कि जो उसको सेट किया गया है 50 किलोमीटर, चाहे वो पाकिस्तान हो, बांग्लादेश हो, म्यांमार हो। इससे क्या होगा कि जो बीएसएफ जो है वो उसका जो एक्टिविटी है इन बॉर्डर एरियाज वो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा, वो इन्वेस्टिगेट कर पाएगी क्राइम को और अच्छे से। तो जैसे मैंने कहा कि जो बीएसएफ है वो उसके लिए चैलेंजेस बढ़ रहे हैं और उसके अनुसार ही उसके उसको पा, उसके पावर को भी बढ़ाने की ज़रूरत है। ये डेलीगेशन क्यों ज़रूरी था? तो पहला तो Security थ्रेट्स बढ़ रहे हैं, नए नए Security थ्रेट्स आ रहे हैं जो left wing extremism, insurgency, terrorism, हर तरह के जो थ्रेट्स हैं उनमें चैलेंजेस बढ़ रहे हैं, ठीक है। दूसरा है कि जो स्टेट पुलिस है उसका एक लिमिट है, उसका कोई भी स्टेट पुलिस है उसका रोल सिर्फ उस स्टेट तक ही है, जबकि बीएसएफ का देखा जाता है कि वो बहुत सारे स्टेट्स में उसका रोल है।
और साथ में पुलिसिंग जो है बॉर्डर एरियाज़ का वो बेटर हो जाएगा, क्योंकि बीएसएफ ज़्यादा इंटीग्रेटेड तरीके से बॉर्डर के पूरे एरिया को मैनेज कर पाएगा, चाहे वो गुजरात हो, राजस्थान हो, और उसकी इफ़ेक्टिवनेस और ज़्यादा बेटर होगी। बाकी जो रीज़न है कि टेरेन, पॉपुलेशन, क्राइम पैटर्न, ये सब भी कारण है कि बीएसएफ को पावर दी गई है, ठीक है। उसके policing power to central arm police force, मतलब बीएसएफ को वो जो पचास किलोमीटर का जो लिमिट है वो दिया गया है। इम्पोर्टेंस ऑफ बॉर्डर स्टेट्स अगर हम देखें तो पहला तो इंटरनल Security में इसका इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है, क्योंकि Border Security और नेशनल Security बहुत ज़्यादा इंटरलिंक्ड है। साथ में फॉरेन पॉलिसी में भी आपको बॉर्डर स्टेट का रोल समझ में आएगा, क्योंकि जो बॉर्डर स्टेट्स हैं वो कहीं ना कहीं क्रॉस बॉर्डर कोऑपरेशन, जैसे कि अब बॉर्डर हाट्स ही हो गया या कंक्लेव हो गया, और साथ में जो बॉर्डर इश्यूज़ हो गए। साथ में फिर जो नेक्स्ट है कि रीजनल कोऑपरेशन में भी ऑफ कोर्स जैसे नॉर्थ ईस्ट के लिए आसियान का होना या एक्ट ईस्ट पॉलिसी जो है इंडिया का वो इम्पोर्टेंट है। फिर आपका सब रीजनल इंटीग्रेशन, सब रीजनल इंटीग्रेशन के लिए भी बॉर्डर रीजन का इम्पोर्टेंस है। जैसे कि लॉबिंग का असर जो है वो दिखा गया जब सत्तर बॉर्डर हाट्स खोले गए ऑन बांग्लादेश बॉर्डर। तो इस तरह से हम समझ रहे हैं कि जो बॉर्डर स्टेट्स है उनका रोल बढ़ जाता है। बाकी जो एग्जाम्पल है जैसे कि तीस्ता का जो तीस्ता का जो इशू था, ठीक है, उसमें वेस्ट बंगाल की का जो सोच है उसका इम्पैक्ट पड़ा। उसी तरह जब तमिल पॉपुलेशन का बात होता है इन श्रीलंका तो तमिलनाडु का उसका इम्पैक्ट देखा जाता है। तो स्टेट्स का रोल तो है ही, और साथ में बॉर्डर स्टेट्स का रोल और ज़्यादा है। इशूज़ क्या है, अगर हम पुलिस पावर दे रहे हैं तो सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स जैसे कि बीएसएफ, तो क्या है, देखिए तो पहला तो प्रॉब्लम यही है कि ये जो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का बात है उसके ये अगेंस्ट है। साथ में जो बॉर्डर का सिचुएशन है वो हमेशा चेंज होता रहता है, और जो लोकल पुलिस है बेटर सिचुएशन में रहती है उसको डील करने में। फिर बाकी जो प्रॉब्लम्स है कि lack of accessibility of national accountability mechanism, और साथ में जो बीएसएफ का जो कोर फंक्शन है जिसके लिए वो बनी है वो इम्पैक्ट होगा। फिर कोऑर्डिनेशन नहीं है विद स्टेट पुलिस, और कई बार क्या होता है कि बीएसएफ पे ऐसा इल्ज़ाम लगाया जाता है कि वो ह्यूमन राइट वायलेशन कर रही है, तो ऐसे जो केसेस हैं वो और ज़्यादा बढ़ेंगे। तो फ़ायदा तो है बीएसएफ को पावर देने से, लेकिन साथ में कुछ कुछ चैलेंजेस भी हैं जिसको भी सेंटर को देखना पड़ेगा, ताकि पहला तो स्टेट के बीच में प्रॉब्लम ना हो, मतलब कि स्टेट और सेंटर के बीच में मेंटेन हो कॉर्डियल रिलेशन, और साथ में बीएसएफ का जो कोर फंक्शन है वो मेंटेन हो, चाहे जो भी और एक्स्ट्रा रोल उसे प्ले करना पड़े। तो इस तरह से हमने समझा।
सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स का जो पूरा नया रोल है। अब जो नेक्स्ट इशू है वो है आपका बे ऑफ बंगाल का। बे ऑफ बंगाल में आपका अंडमान एंड निकोबार आइलैंड का। तो देखिए Andaman and Nicobar island India के लिए स्ट्रेटेजिकली बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आप देख सकते हो ये जो पूरा एरिया है ये कितना स्ट्रेटेजिकली लोकेटेड है। पहला तो जो line of communication, sea line of communication के लिए कितना इम्पॉर्टेंट है, वो चाहे ईस्ट एशिया हो या जो आपका चाइना की तरफ रूट है, उसमें कितना कितने सही जगह Andaman and Nicobar island situated है। यहाँ पे टेन डिग्री चैनल है, सिक्स डिग्री चैनल है, जो कि यूज़ किया जाता है to pass Malacca Strait to the south. साथ में आपका चाइना का भी जो जिस तरह से दबदबा बढ़ रहा है उसमें भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है आपका अंडमान एंड निकोबार आइलैंड। तीसरा है कि इंडिया जो है वो सोचता है खुद को as a net security provider. Net security provider के लिए अंडमान एंड निकोबार आइलैंड को वो लेवरेज कर सकता है फॉर इट्स ओन बेनिफिट और साथ में जो अपने फ्रेंडली कंट्रीज़ हैं उनके बेनिफिट के लिए। ये जो पूरा एरिया है ये आपका पूरा कनेक्ट करता है विद साउथ ईस्ट एशिया। तो कई बार जो भी शिप्स यहाँ से क्रॉस होते हैं वो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में रुकते हैं। तो और साथ में जो मलक्का डायलेमा है चाइना का वो इसी कारण आता है क्योंकि जब चाहे India with its friendly neighbour ये पूरा जो रूट है उसको ब्लॉक कर सकता है चाइना के लिए। तो इस तरह से हमने हम समझ रहे हैं कि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड का क्यों इम्पोर्टेंस है। तो आ, लेकिन साथ में कुछ चैलेंजेस भी है अंडमान एंड निकोबार के स्ट्रेटेजिक डेवलपमेंट में। एक तो कि पूरा जो परसेप्शन है रीजन का वो कि ये एक स्ट्रेटेजिक मिलिट्री हब है, ये साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ के साथ सही नहीं बैठेगा। वो मतलब कि इसको एक militarisation of the area consider कर सकते हैं, जो कि हो सकता है वो ना चाहे। जो ये परसेप्शन है वो खुद में गलत है। दूसरा है कि ये जो पूरा एरिया है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड का, इसका डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा स्लो है, चाहे वो इंटरनेट हो, रोड बिल्डिंग हो, एयर स्ट्रिप हो, तो जो पेस ऑफ डेवलपमेंट है वो बहुत ज़्यादा आपका स्लो है। तीसरा फैक्टर है कि इकोलॉजिकल फ्रेजिलिटी, ये जो पूरा एरिया है आपका वो इकोलॉजिकली बहुत वल्नरेबल है, बहुत फ्रेजाइल है। तो इसका जब आप यूज़ करते हो तो आपको ध्यान देना पड़ेगा कि जो मोड ऑफ डेवलपमेंट है वो बहुत सस्टेनेबल होना चाहिए। और जो एरियल और नेवल प्रेजेंस है वो आपका कंसिडर करना पड़ेगा कि जो फ्रेजिलिटी है इस पूरे एरिया का उसको। बाकी भी चैलेंजेस हैं जैसे कि नारकोटिक स्मगलिंग, फिर इंट्रूजन बाय फॉरेन व्हीकल्स और साथ में जो क्लाइमेट चेंज का इम्पैक्ट पड़ रहा है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड पे, ये सारे आपके चैलेंजेस हैं। लेकिन साथ में गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव भी लिया जैसे कि मैरीटाइम हब, अंडमान निकोबार इनिशिएटिव के अंदर डिक्लाइनिंग प्रोटेक्शनिज्म, मैरीटाइम एक्सरसाइजेज जैसे मिलान हो गया, फिर म्यांमार, थाईलैंड, इंडोनेशिया के साथ कोऑर्डिनेशन, नेवल प्रेजेंस को और ज़्यादा एक्सपेंड करना ताकि हम काउंटर कर सके चाइना को। तो ये सारे आपके स्टेप्स हैं, ठीक है। अगर हम रोड अहेड का बात करें तो ज़रूरी है कि हम इंकरेज करें माइग्रेशन इस तरह से कि जो मेनलैंड है उस उसके लिए ये पूरा एरिया ओपन अप हो जाए, मतलब कि टूरिज़्म हमें प्रमोट करना चाहिए ताकि जो आइलैंड कंट्रीज़, जो आइलैंड है हमारा उसका और ज़्यादा सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो सस्टेनेबल टूरिज़्म के थ्रू। दूसरा है कि स्ट्रेटेजिक इंफ्रास्ट्रक्चर को और ज़्यादा हमें स्ट्रॉन्ग करने की ज़रूरत है। तीसरा है कि हमें कोऑपरेट करने की ज़रूरत है जो लाइक माइंडेड कंट्रीज़ या स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स हैं जैसे कि यूएस, जापान, ऑस्ट्रेलिया। हम एक्ट ईस्ट पॉलिसी के थ्रू आसियान के साथ भी इंगेज कर सकते हैं। तो ये सारे स्टेप्स हैं या वे फॉरवर्ड हैं आपके। तो इसके साथ आपका ये बॉर्डर का सेक्शन कंप्लीट हो गया है। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.